तो आज मैं आई हुई हूँ तरेन रेस्टरेंट में जहां की थीम है ट्रेन बहुत ही सुन्दर रेस्टरेंट है बहुत ही बड़िया है आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है रेस्टरेंट तो वीडियो के एंट तक जरूर बने रहे और फुल वीडियो जरूर देखें बहुत ही मज़ा आने वाला है चलिए सबसे पहले हम गाड़ी पार्किंग पर लगा लेते हैं अब यहां देखें सबसे पहले ही आपको यह चोटी सी ट्रेंट दिखेंगी पर यह रेस्टरेंट नहीं है यह बच्चों के लिए ट्रेंट है यह यह सामने आपको गार्डन दिख रहा होगा और यह रहा रेस्टरेंट जो की नाम आपको दूरते ही दिख रहा होगा दा ट्रेंड रेस्टरेंग इसका गेट भी देखें कितना प्यारा गेट है और यहां पर एक कार रखी हुई है सेलफी के लिए आजकल तो सेलफी बहुत ही जरूरी हो गई है जहां पर सेलफी लेने का बना रहता है वहीं पर लोग ज्यादा पहुंसते हैं तो देखें यह कार चलती नहीं है लेकिन कितना अच्छा इसको बनाया गया है इसको सिर्फ शेलफी और वीडियो के लिए और यह रहा दा ट्रेन रेस्ट्रेंट जो की बहुत ही ब्यूटिफुल है आप इक कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरूर बताइएगा कि आपको यह रेस्ट्रेंट कैसा लगा अभी मैं आपको पूरा रेस्ट्रेंट बहुत अच्छे से गुमाऊंगी दिखाऊंगी सारा कि क्या कैसा बना हुआ है यहां पर तो चलते हैं यह देखे यहां पर बहुत बड़ा गार्डन बना हुआ है और कुछ इस तरह से यहां बीच-बीच में ऐसे चोट-चोटे हाउस बने हुए है और चियर वगेरा यहां लगी हुए है तो हम लोग जो चाहे तो इसके अंदर भी खाना खा सकता है और इसके लावा गार्डन में भी यहां पर चियर लगी हुए है चियर टेबिल लगी हुए है खाना करने के लिए अब हम चलते हैं दूसरी शाइट यहां पर यह बच्चों के खेलने के लिए एक अलग से गार्डन दिया गया है जहां पर देखिए कितने प्यारे प्यारे जूले लगे हैं बच्चे भी खुश और बड़े भी खुश यह देखिए कितना ब्यूटिफुल सा यहां पर पुल बना हुआ है जिस पे चड़ कर हम जा रहे हैं ट्रेन की ओर और ट्रेन आपको दिख रही होगी यहां पर खाना बगेरा बन रहा है चाहे तो हम ट्रेन के अंदर बैट के भी खाना खा सकते हैं और गार्डन में भी खाना खा शकते हैं इस देख potrzeb concentrator का कि यहां पार एक ऩाइप का बना हूआ होँा हैं काफी व्यूटिप्ल एपूरिए मनः की अमिशा चाहए हैं कि यह देखे इसके अंदर भी यह बना दाखे हुए हैं तो इसस्थे ऑन्र भी खाना का शुरु को साखते हैं और यह station type के बना हुआ है यहाँ पर भी हम खाना खा सकते हैं और यह बना हुआ है गार्डन तो गार्डन में भी chair और table लगी हुई है हम लोगों ने तो यहाँ garden में खाना खाय था क्योंकि हम लोग काफिन सारे लोग थे तो यहाँ पर 2-3 table लगवा के हम लोगों ने यहीपर डिनर किया और यह देखिये यहाँ पर कितने सुद्र सुद्र रूम बने हुए हैं गार्डन में ही तो रूम के अंदर भी हम डिनर कर सकते हैं आप घूमते लगने लगी है भूख हम लोगों ने यहाँ खाना ओर्डर किया और हम लोग कर रहे हैं वेट खाना आने के खाना अने का यह देखिए मेरे प्यारी प्यारी भांजियां यह मेरे हस्बेंड मीनू देख रहे हैं कि यह ओरर करना है यह मेरे नंद अब सब वेट कर रहे हैं खाने का खाना ओडर कर दिया है वस आने ही वाला है यह सबसे पहले आया पीजा और वीर को देखो बैठके पीजा का रहा है और बच्चे लोग भी सारे पीजा का रहे हैं क्योंकि बच्चों को खाना जादा पशन नहीं आता है तो यह लोग पीजा चॉमिंग सबसे पहले इनोंने यही सब और किया तो बच्चों के लिए पीजा चॉमिंग फिंगर्शिप्स वगेरा यह सब आई और यह लोग हमारा खाना भी आ गया मिक्स वेज नौन पनीर चलो अब खानवाना हम लोगों ने खा लिया है अब हम लोग यहां घूमेंगे रिल्स बनाएंगे वीडियो बनाएंगे और बहुत सारा इंज्वाइ करेंगे तो वीडियो के अंड तक आप जरूर बनी रहें अभी मैं आपको और यहां पर रेश् यह त्रेन बच्चों के लिए है बच्चेस में बैटके खेल चकते हैं घूम सकते हैं ट्रेन चलती भी है यह और यह है दतिया स्टेशन क्योंकि यह जो रेश्टरेंट है दतिया में ही बना हुआ है जो की छाषी के पास है और यहां पर सामने गाड़ी पार्किंग के लिए है काफी बड़ा ग्राउंड में यह रेश्टरेंट बना हुआ है मेरी नंद सामने खड़े हो कर देके रील बना रही है और दीरे दीरे सब ही आते जा रहे हैं बच्चे लोग गए गाड़न में केलने यह देखिए यहां का गेड भी कितना ब्यूटिकुल है यह दीर आ गया फिर से कार में बैठने के लिए और यहां का यह बच्चों का गाड़न है यह जूले बगारा लगे हुए हैं जहां पर बच्चे बहुत इंजुआय करते हैं और यह दौनों को देखो कार पूरी तोलने में लगे हुए चार तरफ से आप रेस्ट्रेंट देख सकते हैं काफी ब्यूतिकुल रेस्ट्रेंट है बहुत की अच्छा लगा हमको आपको रेस्ट्रेंट कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो चलगे तो वीडियो को एक लाइक करें चैनल पर पर आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें कमेंट करें चलती हूं मिलती हूं नेक्स वीडियो में बबाई हम बबाई ये करें वीडियो में वीडियो में आ आते हूं एकर बदियो में बबाई